हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। चलिए आज बनाते हैं बहुत ही हेल्दी और टेस्टी से नाश्ते की recipe, जिसे मैंने बनाया है बिल्कुल एक चम्मच ऑयल में। बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो recipe पसंद आई तो शेयर लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और आप देख सकते हैं कि कितना स्पॉन्जी और अच्छा ये नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए इस मज़ेदार सी recipe को स्टार्ट करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले ली एक गड्डी पालक की और इसे अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद जो इसकी हार्ड डंडियाँ थी उन्हें मैंने अलग करके निकाल लिया है। और अब मैं क्या करूँगी, इसे रफली सा कट कर लूँगी। बहुत बारीक कट करने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो देखिए मैंने इसे मोटा मोटा ऐसे ही रफली कट कर लिया है और अब इसे डाला एक मिक्सी के जार में और थोड़ा सा पानी डालकर इसका एक पेस्ट बना लें। तो हमारे पालक का पेस्ट बन चुका है। अब एक बाउल लिया, इसमें मैंने डाला आधा कप बेसन। ये मेरे पास बारीक बेसन था और उसकी भी हाफ मैंने सूजी यानी कि वन फोर्थ कप मैंने इसमें सूजी का इस्तेमाल किया। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें, आधा छोटे चम्मच हल्दी का पाउडर, एक पिंच हींग। बेसन की चीज़ों में हींग डालना कभी भी ना भूलें आप, क्योंकि हींग डाइजेशन के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। और अब इसमें डालते हैं आधा कप दही का और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। जो पालक का पेस्ट मैंने बनाया था वो भी मैंने डाल दिया है। इस recipe को बनाने के लिए कई बार आपने देखा होगा जनरली पालक की recipe बनाते हैं तो पालक का हल्का सा स्टीम कर लेते हैं, लेकिन इसमें आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली पालक को पीसें और मिक्स कर लें, क्योंकि जब हम इसे पकाएंगे तो ये सारी चीज़ें पक जाएंगी। अब मुझे मिक्स थोड़ा गाढ़ा लगा तो मैंने जार धोकर थोड़ा सा पानी डाल दिया है, क्योंकि जार में भी काफ़ी सारा पालक वगैरह लगा रह जाता है। तो अच्छे से कर लें मिक्स। तो देखिए मैंने थोड़ा सा इसे पतला ही रखा है, क्योंकि जब मैं अभी इसे रेस्ट करने के लिए रखूँगी, हमने इसमें सूजी डाली थी तो सूजी फूलेगी और काफ़ी सारा पानी एब्जॉर्व करेगी। तो आप इसे पंद्रह मिनट अब ढककर रेस्ट के लिए छोड़ दें। तो देखिए पंद्रह मिनट हो गए हैं और सूजी भी काफ़ी अच्छे से फूल चुकी है और हमारा बैटर पहले से थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है, यानी कि ये एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी में है। अब डाल दें इसमें एक छोटा चम्मच ऑयल का, आधा नींबू का रस। इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छा अंदर का जो टेक्सचर है इस नाश्ते का बनकर आएगा। तो देखिए हमारा जो ये बैटर है ये लगभग तैयार है। तो अब इसे स्पॉन्जी बनाने के लिए मैं इसमें इस्तेमाल करूँगी बेकिंग सोडे का। आप चाहें तो इसमें इनो का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास फ़िलहाल इनो नहीं था तो मैं इसमें वन फोर्थ छोटा चम्मच बेकिंग सोडे का इस्तेमाल करूँगी। बहुत ज़्यादा आपको नहीं डालना है। तो देखिए मैंने इसमें डाला सिर्फ वन फोर्थ छोटा चम्मच बेकिंग सोडे का और अच्छे से मिक्स कर लें। जैसे ही आप इसमें सोडा डालेंगे आपका जो मिक्स है ये बहुत ही फ्लफी हो जाएगा। तो अब आपको बिल्कुल भी इसको नहीं रखना है और तुरंत ही इसे स्टीम करने के लिए रख देना है। तो मैंने इस तरीके का एक केक टिन ले लिया और इसे ऑयल से ग्रीस कर लिया और उसके बाद मैं इसमें इस सारे मिक्स को ट्रांसफ़र कर लूँगी। आप बैटर की कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ना तो बहुत रनी रखना है ना ही बहुत थिक। हल्का सा टैप करें। और अब मैंने एक कढ़ाई में पानी को स्टीम होने के लिए रख दिया था।
और उस पर एक जाली रखकर अब इसे आप 15 से 20 मिनट स्टीम होने दें या फिर जब तक ये अच्छे से पक ना जाए। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखें। 15-20 मिनट में आपका जो ये ढोकला है ये बहुत ही अच्छा पककर तैयार हो जाएगा। तो देखिए करीब 20 मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से फूल चुका है। अब एक टूथपिक डालकर चेक करें, अगर पूरी तरह साफ़ निकल आए तो समझिए तैयार है, लेकिन अगर थोड़ा सा गीली निकले या चिपकन फील हो तो आप इसे पाँच सात मिनट और रख दें, क्योंकि सबकी गैस की फ्लेम अलग होती है। तो बस अब आप इसे बाहर निकाल लें और पहले कम्प्लीटली ठंडा होने दें। तो देखिए हमारा जो ये ढोकला था ये काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो चलिए इसे कर लेते हैं अनमोल्ड। तो वैसे तो मैंने ग्रीस किया था इसे, लेकिन हल्का सा चाकू से ऐसे स्क्रैप करें और एक प्लेट पर इस तरीके से करें बर्तन को उल्टा और हल्का सा टैप करें। हल्का सा टैप करते ही आपका जो ये नाश्ता है बहुत ही आसानी से निकल आएगा। तो ये लीजिए हमारा परफेक्ट सा ढोकला एकदम पक कर तैयार है। आप देख सकते हैं कि कितना स्पॉन्जी और ये अच्छा नाश्ता हमारा बनकर तैयार हुआ है। अब मैं क्या करूँगी, इसको वापस इसी डब्बे में डाल दूँगी, क्योंकि अब हमें इसके ऊपर लगाना है एक तड़का। तो मैंने इसे वापस इस पर डाल दिया है। चाहे तो हल्के से बीच बीच में टूथपिक से इसमें छेद कर लें। अब एक कढ़ाई में मैंने डाला एक डेढ़ चम्मच तेल का, और जब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो आधा छोटा चम्मच राई, आधा छोटा चम्मच सफ़ेद तिल, कुछ बारीक कटे हुए करी पत्ता। पहले तिल और राई को तड़कने दें, थोड़ी सी स्प्लिट की हुई हरी मिर्चें मैंने डाल दी और इन सारी चीज़ों को बस एक से डेढ़ मिनट भूनें जब तक ये अच्छे से तड़क ना जाएं। ध्यान रखना है आपको तड़के को जलाना नहीं है, बस ये अच्छे से हरी मिर्ची और करी पत्ता अच्छे से क्रिस्पी हो जाना चाहिए। तो देखिए काफ़ी अच्छे से ये भुन चुका है, एक दो मिनट ही लगेंगे आपको। अब इसमें डाल दें थोड़ा सा पानी और एक चम्मच चीनी। मैंने एक से डेढ़ चम्मच चीनी डाल दी है और बस दो तीन मिनट आप इसे पकने दें। तो ये लीजिए हमारा ये जो शुगर सिरप वाला तड़का है ये तैयार है। अब आप फैला लें इसे अपने ढोकले के ऊपर। इससे बहुत ही अच्छा स्पॉन्जी जूसी ढोकला आपका बनकर तैयार होगा। और पाँच मिनट इसे छोड़ दें जिससे ये सारा जो तड़का है ये एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो लीजिए मैंने थोड़ी देर इसको रख दिया और जो सारा तड़का था और जो उसका सिरप था वो एब्जॉर्ब हो चुका है और अभी मैंने इसे बाहर निकाल लिया है। उसके बाद अब इसे आप मन चाहे पीसेस में कट कर लें, जैसे भी पीसेस आप पसंद करते हैं, लेकिन जनरली ढोकला स्क्वायर पीसेस में ही मिलता है, तो मैं इसके सारे स्क्वायर पीसेस कट कर लूँगी। तो ये लीजिए दोस्तों हमारा टेस्टी हेल्दी स्पॉन्जी palak ka dhokla सर्व के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा ये बनकर तैयार हुआ है। तो अगर आपको मेरा ये तरीका यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें ये हेल्दी palak ka dhokla. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।